Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science, आज आपके लिए लेकर आई हूँ class 6 geography के चैप्टर नंबर 5 यानी कि major domains of the earth के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये वाला जो चैप्टर है इसका वन शॉट रिवीजन हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, जो आपको कल प्रीमियर हो चुका होगा, है ना। आ, इसी के साथ साथ में आज हम जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एमसीक्यूज करने वाले हैं, तो दोनों वीडियोस आपको अलग-अलग मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। ये वाला जो पूरा चैप्टर था हमारा, it was all about the major domains of the earth, है ना। जिस कारण से अर्थ एग्जिस्ट कर रहा है, जो मेजर चीजें हैं, जो मेजर डोमेन्स हैं, हम उनकी इसमें बात करते हैं। सबसे पहला डोमेन जो था उसमें हमने लिथोस्फीयर की बात की थी, जो कि solid portion of the earth होता है, जिसमें कॉन्टिनेंट और ओशन बेसिन दोनों आ जाते हैं। तो कॉन्टिनेंट जो है वो हम सारे पढ़ लेते हैं। फिर आता है हमारा हाइड्रोस्फीयर। तो हाइड्रोस्फीयर में हम ओशंस की बात करते हैं, जहाँ पर पानी होता है, है ना। वहां पे हम सारे ओशंस जितने भी हमारे वर्ल्ड मैप पे जितने भी ओशंस है सबको डिस्कस कर लेते हैं, कौन कौन से नंबर पे है, किसमें क्या है, फलाना फलाना सब, ठीक। फिर बाद में हम एटमॉस्फेयर की बात करते हैं, जिसमें हम लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर देखते हैं, डेंसिटी, टेम्परेचर, सब चीज़ की बात करते हैं, प्रेशर जो है वो किस तरीके से इंक्रीज डिक्रीज होता है, ये हम समझ लेते हैं। और लास्ट में हम समझते हैं बायोस्फीयर के बारे में कि बायोस्फीयर एक्चुअली में होता क्या है। तो ऐसा स्फीयर या ऐसा एरिया जहां पर ये लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर तीनों स्फीयर कंबाइन होते हैं, ऐसी जगह पर होती है लाइफ एग्जिस्ट, और उसी जगह को क्या कहा जाता है, बायोस्फीयर, ठीक। तो it was all about this, है ना। ये पूरा चैप्टर जो है वो इसी इसी के अराउंड था, इसी में फिर हमने इन डिटेल चीज़ों को डिस्कस किया था। कभी भी कोई भी आप चैप्टर पढ़ रहे हो, पढ़ने के बाद में एक बाउंड्री बना लेना जरूरी है कि ये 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 था, इसके अंदर ये पढ़ा था, इसके अंदर ये पढ़ा था, ये पढ़ा था। तो आपको क्या होगा, एक माइंड मैप दिमाग में तैयार हो जाएगा और आप कंसेप्ट कभी भूलोगे ही नहीं, ठीक। इसी चैप्टर में या आपकी पूरी सिक्स क्लास की Geography में आपको एक और चीज़ करनी है कि जैसे जैसे आप चीज़ें पढ़ते जा रहे हो तो उसमें आपको मैप, वर्ल्ड मैप का बहुत ज़्यादा काम पड़ता है, है ना। इंडिया के मैप का बहुत ज़्यादा काम पड़ता है। तो उनको इतनी गौर से इतनी बार देख लो ना कि वो आपके दिमाग में छप जाए, आपको उनको याद करने की ज़रूरत नहीं है। ये पिक्चर्स हैं, पिक्चर्स को जितनी बार देखोगे ना इतनी बार उनकी डिटेल जो है वो आपके दिमाग में रहेगी। अफ्रीका किधर है, यूरोप एशिया किधर है, नॉर्थ अमेरिका किधर है, साउथ अमेरिका किधर है, इस्थमस उसके बीच में से जाता है, इंडिया के नीचे स्ट्रेट के साथ में श्रीलंका जुड़ा है, ऑस्ट्रेलिया इधर है, एंटार्क्टिका नीचे है, आर्कटिक सर्कल उधर है, पैसिफिक ओशन इधर है, अटलांटिक इधर है, इंडियन ओशन नीचे है, है ना, सदर्न ओशन नीचे की तरफ है पूरी तरीके से, आर्कटिक सर्कल पूरा ऊपर है, आर्कटिक ओशन जो है वो भी ऊपर है। तो ऐसा एक दिमाग में मैप आपके तैयार होना जरूरी है। इक्वेटर बीच में से जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ऊपर से जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न नीचे से जाता है, आर्कटिक सर्कल ऊपर बनता है, एंटार्क्टिक सर्कल नीचे बनता है। तो ऐसा बस ये मैंने लर्न नहीं किया है बैठ के कि मैं बैठी हूँ और मैंने इसको रटा है, पर मैंने इतनी बार पढ़ लिया है आपको इस चीज़ को पढ़ाने के लिए कि मेरे दिमाग में आ गया है, वो आप छप सा गया है। तो आप भी उस चीज़ को इतनी बार देख लो कंसेप्ट, जब भी आप किसी जैसे एक चीज़ के बारे में पढ़ रहे हो तो आप उससे जुड़ी सारी चीज़ें जो है वो और इन डिटेल पढ़ लो, ठीक। मतलब इसमें भी ये था, इसमें ये था, जैसे इस्थमस पढ़ रहे हो तो फट से स्ट्रेट भी ढूंढ लो कि क्या था, तो आपको दिमाग में रह जाएगा कि इस्थमस भी दिमाग में रह जाएगा, स्ट्रेट भी दिमाग में रह जाएगा। बस एक चीज कर रहे हो तो उसके साथ में आसपास की आजू बाजू की चीजों को भी आप बार बार रिवाइज करते रहोगे तो दिमाग में छप जाएगी, आपको अलग से याद करने की, बैठने की, घोट की, पीने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब जैसे एमसीक्यू हमने पढ़े और इन डिटेल उनको अच्छे से समझ भी लिए थे, वैसे ही हम क्या करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कर लेते हैं, क्योंकि सब्जेक्टिव आपको क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो आपको इसमें क्या देखना है कि किस तरीके से सवाल पूछा गया है और उसका जवाब किस तरीके से दिखा दिया गया है, ठीक है। आपको इसको याद नहीं करना है, लेकिन आपको समझ लेना है, आप आंसर अपने आप लिख पाओगे। साथ ही साथ में आप ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनको लिख भी लो। आप लिखोगे तो आपके दिमाग में चीज़ें और अच्छे से बैठेगी और भी जो डाउट होगा वो आपको अभी आ जाएगा, और अगर अभी आया तो अभी के अभी आप कमेंट सेक्शन में डाल पाओगे और मैं भी अभी के अभी देख पाऊंगी और आपका डाउट सॉल्व कर पाऊंगी। लेकिन अगर बाद में हम अभी पढ़ रहे हैं फिर बाद में आंसर लिख रहे हैं बहुत दिन बाद, तो ऐसा लग रहा है कि यार ये क्यों लिखवाया होगा, ये शब्द क्यों यूज़ किया होगा, फिर आप आ रहे हो फिर कमेंट में लिख रहे हो, तो मैं पुराने वीडियोज़ के कमेंट्स तो फिर बार बार नहीं देख पाऊंगी। जो नए वीडियो रिलीज होते हैं, प्रीमियर होते हैं, उनमें मैं बाकायदा अच्छे से देखती हूँ एक एक बच्चे का कमेंट कि किसको क्या डाउट आ रहा है, है ना, तो मैं वहीं के वहीं आपको रिप्लाई कर दूंगी। तो कोशिश ये करो कि साथ साथ में करते चलो, तो आपके दिमाग में सब फिट होते जाएगा। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, mention three movements of ocean water. अब मैंने आपको जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए उसमें आपको एक चीज बताइए कि सवाल में अगर ये शब्द आ जाए, सवाल में अगर ये शब्द आ जाए मेंशन, तो मतलब आपको क्या करना है, सिर्फ नाम लिखना है जिस भी चीज का पूछा है। जैसे अभी मूवमेंट्स ऑफ ओशन वाटर बोला है तो हम टाइड, ओशन करंट और क्या करेंगे, वेव जो है ये तीनों लिख देंगे। लेकिन अगर डिस्क्राइब करने को बोलते हैं, describe the three movements of ocean water, तीन मूवमेंट जो है ओशन वाटर के, इनको क्या करो, डिस्क्राइब करो, तो फिर हमको क्या करना पड़ता है, इनको डिस्क्राइब करना पड़ता है। मतलब वेव्स के बारे में लिखना पड़ता है, टाइड्स के बारे में लिखना पड़ता है और करंट्स के बारे में लिखना पड़ता है। तो कुल मिला के ये कुछ तीन एक मार्क में अगर होता है तो डिस्क्राइब करने के लिए बोलते हैं, तीन या पांच मार्क्स में। लेकिन अगर एक या दो नंबर का क्वेश्चन होता है तो उसमें आपको शब्द दे दिया जाता है मेंशन, तो मतलब आपको सिर्फ मेंशन करना है, सिर्फ नाम लिख देना है। अब ये कोई भी चीज हो सकती है, जैसे वो भले पॉलिटिकल पार्टीज के फंक्शन मेंशन करने को बोले तो सिर्फ सब हेडिंग लिख दो, है ना, लेकिन अगर डिस्क्राइब करने को बोले तो हर फंक्शन को आप डिस्क्राइब भी करो। समझ रहे हो कि नहीं, है ना। तो ये बेसिक सी चीजें हैं, आंसर राइटिंग की बेसिक सी ट्रिक, बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग आपको दिमाग में होनी चाहिए। उससे क्या है, आपका आंसर जो है वो और खिल के बाहर आता है और आपको ऐसा भी नहीं लगता कि लिखूं कि छोड़ूं, लिखूं कि छोड़ूं, ऐसा नहीं लगता। आपको दिमाग में क्लियर रहता है कि हाँ मेंशन है तो मेंशन करूंगा, डिस्क्राइब है तो डिस्क्राइब करूंगा।
ठीक, आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ऐसी चीजों में हमेशा इंट्रोडक्टरी लाइन लिखना जरूरी है। The ocean water are always moving, the three chief movement of ocean water are, है ना, सिर्फ ऐसा नहीं कि तीन नाम लिख के आ गए और बोल दे हमको फुल नंबर मिल जाएंगे, नो, ऐसा नहीं होगा। Proper answer with introductory line with proper points अगर आप लिखोगे तो एकदम दिल खोल के आपको एग्जामिनर, आ, मार्क्स देगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। What are the life sustaining elements present on the earth? Earth पे ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जिससे कि जिंदगी यहाँ पर है, एग्जिस्ट करती है? तो हमने जब ये major domains of the earth वाला चैप्टर हम शुरू ही करते हैं, उसी में शुरुआत में बात कर दी जाती है कि अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, सिर्फ और सिर्फ ऐसा प्लैनेट है जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, क्योंकि यहाँ पे कुछ लाइफ सस्टेनिंग एलिमेंट है, ऐसे एलिमेंट है जो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं जिसके कारण ही यहाँ पे जिंदगी है, जैसे कि हवा, पानी और ज़मीन। ये तीन चीज़ें हैं, अगर ये रही तो ही लाइफ एग्जिस्ट हो पाएगी। सिर्फ ज़मीन दे दो, हवा पानी नहीं दो तो भी काम नहीं होगा, सिर्फ हवा पानी दे दो ज़मीन नहीं है तो भी काम नहीं होगा, सिर्फ हवा दे दी ज़मीन पानी नहीं दिया तो भी काम नहीं होगा। तीनों चीज़ों की ज़रूरत है, इसलिए तो तीनों को मिला के हम बायोस्फीयर बोलते हैं। बायोस्फीयर क्या होता है? बायोस्फीयर, बायो मतलब लाइफ है ना, मतलब बायोस्फीयर मतलब ऐसा, ऐसा एरिया जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट कर रही है। तो वो किस कारण से एग्जिस्ट करेगी? जब वहाँ पे ऐसे एलिमेंट्स हो गए जिस कारण से हम रह सकते हैं। तो हमको ज़मीन भी चाहिए, हमको हवा भी चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी 71% के अराउंड पानी से बनी है तो हमको पानी भी चाहिए। इसके अलावा बाकी सब थोड़ा बहुत कभी नहीं भी मिला तो चलेगा, है ना, थोड़े दिन तक नहीं भी रहा तो चलेगा, बाकी हमको इतना तो चाहिए। अब जाहिर सी बात है हवा पानी और ज़मीन है तो <laughs> उससे तो हम खाना उगा ही सकते हैं ना, खाना अलग से देने की ज़रूरत नहीं है, ये तो फिर हम उगा लेंगे। <laughs> ठीक है, सॉइल को क्या चाहिए होता है, उसमें नाइट्रोजन वगैरह एलिमेंट्स ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, बीज वगैरह जो रहता है वो रहता ही है, पानी आप डालो, हवा उसको चाहिएगी तो अपने आप, अ, पौधे घर खड़े होंगे, उसको काट पीट के खा लेंगे, अपने को क्या है। <laughs> तो Earth is the only planet of the solar system which has life and it is the home to mankind, mankind. मतलब जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका घर है अर्थ। ठीक है, लाइफ सस्टेनिंग एलिमेंट जो है, मेन हमको क्या पूछा है, लाइफ सस्टेनिंग एलिमेंट क्या है, तो वो हमको लिखना है land, water and air that are present on the earth. ठीक है, लाइफ सस्टेनिंग एलिमेंट्स ये। इसके साथ में हमने सिर्फ ऐसा नहीं लिखा है कि ये दो लाइन लिख दी, हमने ऊपर भी लिखा है, है ना, एक, एक इंट्रोडक्टरी लाइन लिखी है कि भैया यहाँ पर जो है वो लाइफ सस्टेन करती है, ये एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पर लाइफ सस्टेन करती है, उसके बाद में लिखा है। ठीक, ऐसे में क्या है आपका आंसर बहुत अच्छा दिखता है, इंप्रेसिव दिखता है और एग्जामिनर अच्छे से आंसर आपको खुले दिल से मार्क्स देता है। आप ये समझो कि आपके सामने अगर आपकी कॉपी आती है चेक करने के लिए तो आपको क्या-क्या चीज़ें उसमें चाहिएगी। ठीक है, अगर किसी बंदे की कॉपी आपके साथ में सामने आती है चेक करने के लिए तो आप क्या-क्या चीज़ें सोचोगे कि यार ये और लिख देता तो अच्छा रहता, इस तरीके से और लिख देता तो अच्छा रहता। ठीक, तो बस वही चीज़ आपको अपनी कॉपी में करके आना है, है ना। Define atmosphere, what, what is it's important to us. Atmosphere क्या होता है, और उसकी ज़रूरत हमें क्या है ये हमको बताना है। तो सबसे पहले तो एटमॉस्फेयर की डेफिनेशन दे दो। Earth is surrounded by an envelope of air, it is called atmosphere. ठीक है, एक अर्थ के आजू बाजू जो है वो थिन लेयर है एयर की, है ना, उससे सराउंडेड है अर्थ, उसको क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये क्या करता है, सन की हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से हमको प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि हम थर्ड नंबर पे आते हैं, सन है, फिर उसके बाद में मर्क्यूरी, वीनस, फिर अर्थ। तो सन जो है वो बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा गर्मी भी है वहाँ पे, तो भले हम तीसरे नंबर पे है लेकिन हमारे यहाँ पे रेज बहुत ज़्यादा आती है। बहुत दूर है वैसे तो सन हमसे, लेकिन फिर भी आप सोचो गर्मियों के टाइम पे हमें कितनी ज़्यादा गर्मी लगती है, एकदम ऐसा लगता है धूप हमारी चमड़ी पे आके चेट रही है। तो जब अर्थ के पास में एनवेलप भी है, सब कुछ है, तो इतनी गर्मी है, तो सोचो अगर एटमॉस्फेयर का लेयर नहीं होती तो फिर हमारा क्या हालत होता, है ना। तो अगर कोई सी चीज़ एग्जिस्ट कर रही है तो उसके पीछे भी रीज़न है। भगवान ने बोला यार धूप से इतना दूर रखा है फिर भी गर्मी यहाँ पे लगेगी, तो चलो एनवलप का हम <laughs> एटमॉस्फेयर का क्या कर देते हैं, एनवलप दे देते हैं। तो उससे क्या है, इनको सांस भी आती रहेगी, हवा भी मिलती रहेगी, प्रोटेक्शन भी इनका होता रहेगा। तो कोई भी चीज़ अकारण नहीं है, सबके पीछे रीजन है। This thin blanket of air is an integral and the most important aspect of the planet. It is very important to us at it as it enables as it enables to breathe and protect us from harmful effect of sun rays, है ना। अब ये जो मैंने पूरा हिंदी में समझाया था ना, वही इंग्लिश में लिखा है। अब ये मेरी भाषा है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आप मेरा जो हिंदी में बोला है उसको समझ के अपनी भाषा में कुछ लिख सकते हो, तो बिल्कुल आपको खुली छूट है, आप लिख सकते हो। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Explain the composition of atmosphere. Atmosphere का कंपोजिशन क्या है ये हमको एक्सप्लेन किया है। कंपोजिशन मतलब क्या, जिस चीज से एटमॉस्फेयर बना है, है ना। तो atmosphere nitrogen, oxygen, carbon dioxide और दूसरी गैसेस से मिलकर बना है, बस वही चीज लिख दो। ठीक, कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर कुछ इस तरीके का है। इंट्रोडक्टरी लाइन लिखना जरूरी है। फिर लिखना है एटमॉस्फेयर जो है वो मेनली नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से बना है। नाइट्रोजन जो है वो 78% के अराउंड है, वहीं ऑक्सीजन जो है वो 21% के अराउंड हमको मिलता है। दूसरी गैसेस जो है वो करीब 1% वॉल्यूम में, रिमेनिंग 1% वॉल्यूम में मिलती है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और भी दूसरी गैसेस, है ना। ऑक्सीजन जो है वो आ, हमको ब्रीथ करने के लिए ज़रूरी है, वही आ, जो नाइट्रोजन है ये दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है उनके सर्वाइव करने के लिए ज़रूरी है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एयर में बहुत माइन्यूट अमाउंट में प्रेजेंट होता है, लेकिन वो ज़रूरी भी है क्योंकि वो क्या करता है, जो अर्थ की हीट है, हमारी ज़मीन में से निकलने वाली हीट है, उसको कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर लेता है और टेम्परेचर बड़ा बराबर बना के रखता है। लेकिन ये माइन्यूट अमाउंट में ही चाहिए, ठीक है, कितने अमाउंट में, कम अमाउंट में चाहिए, इसलिए वन परसेंट के अंदर आ रहा है। ये अगर ज़्यादा हो जाता है ना तो प्रॉब्लम होती है, क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो गया तो अर्थ की ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करेगा, फिर एटमॉस्फेयर में गर्मी गर्मी हो जाएगी। अगर एटमॉस्फेयर में गर्मी हुई तो ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग हुई तो ग्लेशियर्स पिघलने लगेंगे, आइस शीट पिघलने लगेगी, बाढ़ आएगी, सुनामी आएगी, ऐसी कंडीशन बनेगी। इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड ज़रूरी तो है लेकिन कम अमाउंट में। इसलिए हम कहते हैं ना कि एसी, रेफ्रिजरेटर वगैरह हम जो यूज़ करते हैं, इससे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड और जनरेट होता है।
नेचर में जितना कार्बन डाइऑक्साइड है वो सही अमाउंट है, लेकिन अगर हम हमारी तरफ से नेचर में और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेंगे तो फिर वो प्रॉब्लमेटिक है। समझ आया मैं आगे अंतर। अगला क्वेश्चन जो है वो कह रहा है डेंसिटी जो है एटमॉस्फेयर की उसको डिस्क्राइब करो। एटमॉस्फेयर में डेंसिटी किस तरीके से रहती है उसको हमको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। तो डेंसिटी जो है वो हाइट के साथ में वेरी करती है, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वैसे वैसे डेंसिटी जो है वो कम ज़्यादा होती है, वही हमको यहाँ पे बताना है। जैसे जैसे हम मीन सी लेवल से ऊपर जा रहे हैं, है ना, तो it is highest at the sea level. जो सी लेवल है मतलब जहाँ पे हम रह रहे हैं वहां पे डेंसिटी सबसे ज्यादा है, ठीक। लेकिन जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाएंगे, हाइट से ऊपर बढ़ते जाएंगे तो डेंसिटी कम होते जाएगी। उसी कारण से जब क्लाइंबर्स ऊपर जाते हैं, माउंटेन्स पे जाते हैं, ऊपर क्लाइंब करते हैं, तो डेंसिटी जो है वो कम होते जाती है, है ना। Climbers experience a problem in breathing due to decrease in density. Temperature जो है वो भी हाइट के साथ में क्या होता है, also decreases with increase in height. जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है वैसे टेम्परेचर भी कम होता जाता है। तो अगर हमको बात करनी है टेम्परेचर और डेंसिटी की, तो जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाएंगे टेम्परेचर और डेंसिटी जो है वो दोनों क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ठीक है। उसी की वजह से क्लाइंबर्स को भी प्रॉब्लम आती है। What is air pressure, how is wind formed. Air pressure क्या होता है और विंड कैसे बनती है ये हम बताते हैं। तो एटमॉस्फेयर जो है वो क्या करता है, अर्थ के ऊपर प्रेशर एग्जर्ट करता है। किसके कारण से, एयर के वेट के कारण से। ये जो प्रेशर बनता है वेट के कारण का, यही प्रेशर जो है वो क्या कहलाता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहलाता है। अब ये जो प्रेशर है ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग प्रेशर होता है। कहीं पे ज्यादा प्रेशर एयर जो है वो एग्जिस्ट, एटमॉस्फेयर एग्जिस्ट करता है, कहीं पे कम प्रेशर एग्जिस्ट करता है। तो जो हवा होती है ना, या फिर कहा जाए विंड जो होती है, उसकी, उसका एक टेंडेंसी होती है, उसकी एक नेचर होती है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाना पसंद करती है, है ना। तो अब जैसे कहीं पे हाई प्रेशर है और कहीं पे लो प्रेशर है, तो वो हाई प्रेशर से निकल के लो प्रेशर की तरफ जाएगी, तो वो क्या कर रही है, जा रही है, है ना। एयर क्या कर रही है, जा रही है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। तो जब वो क्या कर रही है, जा रही है, यानी कि घूम रही है, तो वही एयर क्या कहलाती है, विंड कहलाती है। Moving air is known as wind, ठीक। तो मूवमेंट किस कारण से हो रहा है, उसका इसी कारण से हो रहा है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जा रही है, क्योंकि अर्थ पे कहीं पे ज्यादा प्रेशर है, कहीं पे कम प्रेशर है, है ना। Pressure varies from place to place, the difference in air pressure makes the air move. जो एयर प्रेशर का अंतर है उसके कारण से एयर जो है वो मूव करता है। ये जो मूविंग एयर है यही क्या कहलाती है, विंड कहलाती है। और इसका मतलब ये है कि wind is formed due to difference in air pressure, है ना। एयर प्रेशर के अंतर के कारण ही विंड बनती है, नहीं तो विंड नहीं बनती, है ना। एयर एक ही जगह पे रहती है, लेकिन प्रेशर अलग अलग है, कहीं पे हाई है कहीं पे लो है, तो फिर एयर की टेंडेंसी है कि वो हाई से लो की तरफ जाएगी, तो जब वो जाएगी मतलब वो मूव कर रही है, और यही मूविंग एयर को जो है वो हम क्या कहते हैं, हवा कहते हैं, यानी कि विंड कहते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, डिफाइन ग्लोबल वार्मिंग। एक और छूट गया क्या? हाँ, what is biosphere, give its major features. Biosphere क्या होता है और इसके मेजर फीचर्स हमको बताने हैं। तो बायोस्फीयर क्या है? एक नैरो जोन है, एक नैरो जोन है जहां पर लाइफ एग्जिस्ट करती है। Biosphere is a narrow zone of contact between land, water and air comprising all forms of life. ठीक है, जहाँ पे लैंड, वाटर, एयर सब कुछ जहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है उसको क्या कहते हैं हम? बायोस्फीयर कहते हैं। एक नैरो जोन है। फीचर्स क्या है कि बहुत सारी स्पीशीज यहाँ पे एग्जिस्ट कर पाती है बायोस्फीयर में। ठीक है, साइज वो मतलब स्पीशीज भी जो एग्जिस्ट कर रही है उसमें भी साइज में डिफरेंस है बहुत। माइक्रोब्स, बारीक से बारीक माइक्रोब्स भी जो है वो एग्जिस्ट कर रहे हैं और बड़े से बड़े ह्यूमंस और बड़े से बड़े मैमल्स भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, जैसे कि वेल्स वगैरह हो गए, एक्वेटिक बड़े बड़े जितने भी है वो सारे भी एग्जिस्ट करते हैं। सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे ह्यूमंस जो हैं वो बाकी भी जो दूसरे ऑर्गेनिज्म हैं ये सारे के सारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और बायोस्फीयर से जुड़े हुए हैं अपने सर्वाइवल के लिए। तो बायोस्फीयर कुल मिला के क्या है, जहाँ पे ज़मीन, खाना, ज़मीन, पानी और हवा तीनों मिलती है। ठीक है, तो वहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट कर पाती है, वहाँ पे जीव जंतु रह पाते हैं। वो जीव जंतु जो है वो छोटे से छोटे जीव जंतु भी हो सकते हैं, बड़े से बड़े मैमल्स भी हो सकते हैं, है ना। और ये सब क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे से इंटरेक्ट करते रहते हैं, इसी कारण से इनका सर्वाइवल जो है वो बना होता है। ठीक, तो ये क्या है, बायोस्फीयर हो गया। ग्लोबल वार्मिंग को अगर हम डिफाइन करें तो ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, increase in industries has led to increase in pollution. जैसे जैसे इंडस्ट्रीज बढ़ने लगी है वैसे वैसे पॉल्यूशन भी बढ़ने लगा है, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड एक इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट है एयर का, लेकिन अगर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है तो यू, मतलब ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण ही बढ़ेगा कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि नेचर में तो नेचुरल अमाउंट उसका प्रेजेंट है, लेकिन अगर नेचुरल अमाउंट से आगे बढ़ रहा है, जाहिर सी बात है कोई उसको बढ़ा रहा है, अब कोई कौन बढ़ाएगा, हम ही आ रहे थे तो हम ही बढ़ाते हैं, है ना। तो इसकी वजह से क्या होता है, ग्लोबल टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है और उसी के कारण से ग्लोबल वार्मिंग होती है। जैसे अभी जो मैंने आपको कार्बन डाइऑक्साइड का बताया था ना, जब हमने एटमॉस्फेयर की बात की थी, वही चीज़ यहाँ पर है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसे होती है कि ऑलरेडी जितना परसेंटेज या जो जितने अमाउंट में नेचर में अगर प्रेजेंट है वो उतने अमाउंट में रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंस बना रहेगा। लेकिन हमारी तरफ से अगर कुछ एक्स्ट्रा जाता है नेचर में या कहीं भी कंपोजिशन के साथ में छेड़छाड़ होती है हमारी हरकतों के कारण, है ना, हमारे सेल्फिश मीन्स के कारण, तो फिर क्या होती है, गड़बड़ होती है। अब जैसे हमें पता नहीं है, हमने तो एसी क्यों लगवाया ताकि हमें ठंडक मिले, है ना। अब हमको ये नहीं समझ आ रहा कि एसी से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है और बाहर जो है वो गड़बड़ कर रहा है, लेकिन हमको क्या चाहिए, हमको तो ठंडक चाहिए, तो भाई हमको तो चाहिएगा एसी, अब आप बाहर कुछ भी हो भले से, पर ऐसा पॉसिबल नहीं है। हमको ऐसा लगता है कि हमारे घर में हमारा जो दुनिया है वो हमारा घर है, पर ऐसा नहीं है। अगर आप जो है वो चौबीसों घंटे घर में तो नहीं रह सकते, आपको बाहर भी जाना पड़ेगा, सामान भी खरीदने पड़ेंगे, लोगों से इंटरेक्ट भी करना पड़ेगा, आने वाली जनरेशन भी आपके घर में आएगी, है ना। तो बाहर का एटमॉस्फेयर जो है अगर ख़राब होता है तो भी आपको नुकसान है, अच्छा होता है तो उसका भी फ़ायदा आपको बराबर से मिलेगा। इसलिए बेहतर है कि आप उसको बचा के रखें, बढ़िया से रखें, छोटी छोटी सी चीज़ों का ध्यान रखें तो बैलेंस सब दूर बना रहेगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो why is earth called the blue planet? Earth को ब्लू प्लैनेट क्यों कहा जाता है? तो अर्थ को ब्लू प्लैनेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि 71% हिस्सा जो अर्थ का है वो पानी से घिरा है, है ना। Earth is called the blue planet because 71% of the earth is covered with water and 29% is covered with land. जमीन बहुत कम है <laughs> बाकी जो है मैक्सिमम हिस्सा पानी से घिरा हुआ है। हाइड्रोस्फीयर में पानी आता है in all forms of ocean, ocean, lake, river, streams, ice caps, ice sheet, glacier, ये सब क्या है, हाइड्रोस्फीयर का ही हिस्सा है। अर्थ के सरफेस पे जो सरफेस वाटर होता है और अर्थ के सरफेस के अंदर भी जो, अ, सरफेस वाटर होता है यानी कि अंडरग्राउंड होता है, वो भी सारा इसके अंदर कंटेन कर लेता है। वाटर जो है वो एटमॉस्फेयर में भी प्रेजेंट होता है in the form of water vapour, है ना। इसलिए अर्थ को क्या कहा जाता है, ब्लू प्लैनेट कहा जाता है। मतलब जहाँ देखोगे वहाँ आपको पानी किसी न किसी फॉर्म में मिलेगा ही मिलेगा। अब आखिरी में अगर हम बात करें कि है, कौन से हेमिस्फीयर में अर्थ, अ, सॉरी, कौन से हेमिस्फीयर में जो है, अ, ग्रेटर मास ऑफ लैंड हमको देखने को मिलता है, तो फिर से मैंने आपको बोला है ना कि आपको वर्ल्ड मैप पूरी तरीके से दिमाग में रखना है, है ना, पूरी तरीके से वर्ल्ड मैप दिमाग में लेके चलना है। इक्वेटर बीच में है, ऊपर क्या आ रहा है, एशिया आ रहा है, यूरेशिया आ रहा है। इक्वेटर से ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो एशिया आ रहा है, यूरोप आ रहा है, नॉर्थ अमेरिका आ रहा है, है ना। सा-, अ, इवन, अ, अफ्रीका का भी जो बहुत सारा हिस्सा है वो नॉ-, अ, इसमें नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक। तो जब इतना सारा लैंडमास जो है वो हमको इक्वेटर से ऊपर दिख रहा है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिख रहा है, है ना, तो जाहिर सी बात है greater part of the land जो है वो कहाँ पे लाई करेगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करेगा, ठीक। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो मतलब यहाँ पे हमको वर्ल्ड मैप खोलने की जरूरत नहीं, हमने दिमाग लगाया कहाँ पे कितना हिस्सा हमको ज़मीन का दिख रहा है, तो अपने आप हमारा आंसर जो है वो हमको बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे खत्म होते हैं आपके most important questions of the chapter major domains of the earth, ठीक। किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक, एनटीएसई ओलंपियाड, सब कुछ आपके लिए है एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। किसी भी चीज़ का हम पैसा आपसे नहीं लेते। शुरुआत से आखिरी तक हम आपका हाथ पकड़ के चलेंगे, सारी चीज़ें आपको करवाएंगे। जैसे वन शॉट हुआ, उसके बाद में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसके बाद में उसी के एमसीक्यूज, ऐसे ही सारे के सारे सब्जेक्ट, सारे के सारे टॉपिक, सारे के सारे चैप्टर्स के लिए आपको सारे टीचर्स जो है वो मदद करते हैं। तो Magnet Brains के वीडियो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप ऐसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस ना कर जाएं और फ्री एजुकेशन का पूरी तरीके से फ़ायदा उठाएं। मिलते हैं अगले वीडियो।